दोस्तों स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर और स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर, 2 अगस्त के करंट अफेयर। और ये करंट अफेयर डेली आपको सुबह 6 बजे World Affairs पर मिल रहे हैं, तो आप डेली बेसिस पर वीडियो सेक्शन में जाकर इसे देख सकते हो पूरे दिन में। और आपका जो करंट अफेयर है इसमें कवरेज क्या हो रहा है, सबसे पहला कवरेज क्विक पॉइंट्स का, ऑर्गेनाइजेशन अगर कोई स्पेशल है, स्पेशल डे अगर कोई हुआ तो एमसीक्यू डिटेल्स और न्यूज़ ऑफ द डे। तो स्टार्ट करते हैं। आज 2 अगस्त को कोई एग्जाम ओरिएंटेड स्पेशल डे नहीं होता तो इसलिए नहीं कवर कराने, लेकिन न्यूज़ ऑफ द डे बहुत इंपॉर्टेंट है आज का। चलिए स्टार्ट करते हैं न्यूज़ ऑफ द डे से। हमारे इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर होंगे नरेंद्र मोदी जी, जो कि United Nation Security Council meeting जो है उसे प्रिसाइड करने वाले हैं। यहाँ पे ये ट्वीट है सईद अकबरुद्दीन का, ये फॉर्मर इन्वॉय रह चुके हैं जिन्होंने इस चीज़ को ये क्लियर अपने ट्वीट में कहा है और साथ के साथ इस चीज़ को कंफर्म किया है कि इंडिया के जो हमारे एम्बेसडर है यूनाइटेड नेशन के लिए, उनका नाम है टी एस त्रिमूर्ति। ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि इंडिया के एम्बेसडर कौन है यूनाइटेड नेशन के लिए, टी एस त्रिमूर्ति। इन्होंने भी इस चीज़ को कंफर्म किया है कि हमने ये प्रेसिडेंसी जो है, प्रेसिडेंसी फ्रांस से टुक ओवर करी है और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इसे प्रिसाइड करने वाले हैं। और इंडिया नॉन परमानेंट मेंबर है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का, ये उम्मीद है आप सभी जानते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन ये है कि हाल फिलहाल में किसी लेफ्टिनेंट जनरल, कौन से लेफ्टिनेंट जनरल है जिनको डायरेक्टर जनरल बनाया आर्टिलरी का? तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, तरुण कुमार चावला जी। ये आ, इनकी image lieutenant general Tarun Kumar Chawla ji जो है हाल फिलहाल में डायरेक्टर जनरल बनाए गए। और इंपॉर्टेंट ये भी है कि किन्होंने रिजाइन किया है, तो रिजाइन किन्होंने किया, लेफ्टिनेंट जनरल रवि प्रसाद जी ने रिजाइन किया, उसके बाद इनको जो है डायरेक्टर जनरल बनाया गया। बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये पीआईबी रिलीज का जो पीआईबी होता है उसका ब्यूरो ऑफ इंफॉर्मेशन बोर्ड, उनका ठीक है कट था। आंसर क्या है, तरुण कुमार चावला। चलिए देखते हैं एक और क्वेश्चन। हाल फिलहाल में एक नेशनल रिकॉर्ड बना है, ये नेशनल रिकॉर्ड बहुत ठीक है इंपॉर्टेंट है क्योंकि टोक्यो ओलंपिक में बना तो डेफिनेटली बहुत important. Men's 3000 metres steeplechase, और ये रिकॉर्ड किसने बनाया, अविनाश साबले ने बनाया है। ठीक है, अविनाश साबले ने बनाया। देखते हैं टोक्यो ओलंपिक्स में रिकॉर्ड बनाया गया अविनाश साबले जी के द्वारा। और ये कहाँ के रहने वाले हैं, ये बीड डिस्ट्रिक्ट है महाराष्ट्र में, वहाँ के रहने वाले हैं। आज तक किसी ने ये क्वालिफाई भी नहीं किया था, अब ये रिकॉर्ड भी बना है। He become the first Indian after 1952 to qualify the Olympic in 3000 metre. ठीक है, फर्स्ट इंडियन है जो 1952 के बाद जो है क्वालिफाई किए हैं। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। तो आंसर है अविनाश साबले। एक और क्वेश्चन देखा जाए इसी बात पे, इंडिया के साथ कौन से देश ने मिलकर एक एग्रीमेंट साइन किया है, एक्सटेंड किया है, मतलब साइन तो पहले ही कर रखा था, एक्सटेंड किया है, एग्रीमेंट एक्सटेंड किया triangular corporation for global development. तो ये अमेरिका ने इसे एक्सटेंड किया है। ठीक है, बहुत सारे कारण है कि अमेरिका बहुत सारी चीज़ें डील जो हैं उनको ना एक्सटेंड कर रहा है। तो इंडिया और अमेरिका के बीच में ये जो triangular corporation for global development था इसको एक्सटेंड किया गया है अमेंडमेंट के थ्रू। ठीक है, और ये एक्सटेंड कब तक किया गया, बीस छब्बीस तक, बीस छब्बीस तक इसे एक्सटेंड किया है। क्वेश्चन ये आपको मिल सकता है, है ना। चलिए एक और देखते हैं क्वेश्चन, तो आंसर अमेरिका इस क्वेश्चन का। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज का, मतलब मेरे हिसाब से news of the day exactly यही है, ठीक है। How many air traffic routes has been approved by government of India? सरकार ने कितने एयर ट्रैफिक रूट्स जो है ना उड़ान स्कीम के लिए जो है अप्रूव किया है? तो 780 एयर ट्रैफिक रूट जो है ना इन्हें अप्रूव किया उड़ान स्कीम के अंडर, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उड़ान स्कीम का जो फुल फॉर्म है उड़े देश का आम नागरिक। तो ये स्कीम मैं आपको पूरी डिटेल में बता रहा हूँ अभी। पहले आप ये देख लीजिए कि ये जो उड़ान स्कीम है इसके तहत ना 59 नए एयरपोर्ट भी बनाए गए। स्कीम को 2017 में स्टार्ट किया गया था, स्कीम को 2017 में स्टार्ट किया गया था। तो उड़ान स्कीम एग्जैक्टली है क्या कि रीजनल कनेक्टिविटी बन सके, बहुत दूर दराज के लोग जहाँ पे एयर कनेक्टिविटी नहीं है वहाँ पर उड़ान स्कीम के तहत जो है एयर कनेक्टिविटी हो पाएगी, और जो अफोर्ड नहीं कर पाते थे टिकट्स उनको अब अफोर्डेबल लगेगा उड़ान स्कीम के तहत। तो इसके ऊपर मैं क्वेश्चन भी बताता हूँ एक और जो आ सकता है। ये सात सौ सात सौ अस्सी जो है ये ट्रैफिक रूट्स बनाए गए। स्कीम को पूरा डिटेल में पढ़ लेते हैं। ये उड़ान स्कीम एक की कंपोनेंट है central national civil aviation policy जो 2016 में, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा लाई गई थी नेशनल सिविल एविएशन पॉलिसी। इसके तहत मैंने आपको बताया रीजनल कनेक्टिविटी को आसान करना और जो एयर ट्रैवल है उसे अफोर्डेबल बनाना। अफोर्डेबल कैसे बनाया जाएगा? जो भी फ्लाइट उड़ान स्कीम के अंडर होगी उसमें पर्टिकुलर नंबर ऑफ सीट्स, ठीक है, half of the seats will be reserve in subsidy form, subsidy fares होंगे उसके, यानी कि इंसान जो है उसे अफोर्ड कर सकेगा, ठीक है। तो पहली बात ये। और इस स्कीम का टारगेट रखा है कि 10 साल तक ये स्कीम चलेगी और मे बी इसे एक्सटेंड भी किया जा सकता है। सेंट्रल गवर्नमेंट जो खर्च है, जो स्कीम का जो खर्च है, फंडिंग जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों मिलके उठाने वाले हैं। तो उड़ान स्कीम वैसे भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो आंसर इस क्वेश्चन का क्या है, ठीक है, अभी 780 बताएं, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्री स्कूल किड्स के लिए कौन सा एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया है? क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, विद्या प्रवेश। ये विद्या प्रवेश नाम का जो इनिशिएटिव है स्टार्ट किया गया। अब ये विद्या प्रवेश नाम का इनिशिएटिव किसके तहत स्टार्ट किया गया? हाल फिलहाल में एक साल हुआ है हमारे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को, ठीक है, स्टार्ट हुए, तो एक साल हो चुका है। On the completion of this जो है विद्या प्रवेश इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया। इस इनिशिएटिव के तहत प्री स्कूल किड्स जो है ना, बेसिकली जो ग्रेड वन स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, उनको स्कूल जाने से पहले तीन मंथ का प्ले मॉड्यूल दिया जाएगा, ठीक है, प्रिपेयर कराया जाएगा कि वो स्कूल में जा रहे हैं तो उनसे पहले उनको एक कुछ आइडिया हो, कुछ सिंबल्स आए और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इसमें विद्या प्रवेश इनिशिएटिव स्टार्ट किया है कि बच्चा जब स्कूल में पढ़ने जाता है उससे पहले भी उसे बहुत कुछ आना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर विद्या प्रवेश। अब ये भी सवाल आ सकते हैं विद्या प्रवेश किसका जो है किसका कंपोनेंट है, तो याद रखिएगा क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकता है। विद्या प्रवेश जो है ना असेंशियल कंपोनेंट है निपुण भारत का।
National mission on foundational literacy and numeracy, तो इस ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इनिशिएटिव है निपुण भारत, इसका कंपोनेंट है। आपको ये स्टेटमेंट फॉर्म में क्वेश्चन बहुत मिलेंगे। मैं ये सब चीज़ें इसलिए कवर करा रहा हूँ क्योंकि स्टेटमेंट फॉर्म पे क्वेश्चन आते हैं और कंपाइलेशन की मैं अश्योरिटी देता हूँ, एक या दो दिन में आपको पूरा कंपाइलेशन मिल जाएगा। सुबह छः बजे ये क्लास डेली बेसिस पे हो रही है World Affairs पे, आप वीडियो सेक्शन में जाके World Affairs जरूर देख सकते हैं ये वाला वीडियो डेली बेसिस पे। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल फिलहाल किस बैंक का लाइसेंस जो है कैंसिल किया है? तो आंसर है ये Madgaon urban cooperative bank limited का जो लाइसेंस कैंसिल किया है। मे बी क्वेश्चन आए कि ये जो बैंक है कहाँ का बैंक है, तो ये गोवा का बैंक है, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं जब बैंक का लाइसेंस कैंसिल होता है तो उनके लोकेशंस पे क्वेश्चन बहुत मिलते हैं। आरबीआई ने इसलिए कैंसिल किया है क्योंकि इनका फाइनेंशियल पोजीशन इतना स्ट्रांग नहीं था और ये अपने प्रेजेंट डिपॉजिटर्स को भी पे नहीं कर पा रहे थे, एडुकेट इनकी जो कैपिटल नहीं था और प्रोविजन जो है इसके अंडर इनको हटाए, मतलब इनका जो बैंकिंग लाइसेंस कैंसिल किया सेक्शन 11, सेक्शन 22 और इन सबको रेगुलेटिंग एक्ट को ये फॉलो नहीं कर पा रहे। तो ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है। क्या है answer? Madgaon urban cooperative bank limited. Which day is celebrated all over India on first August? तो ये फर्स्ट अगस्त का इंपॉर्टेंट डे है, कल मिस हुआ था लेकिन डेफिनेटली करंट अफेयर के लेटेस्ट में ही है। तो मुस्लिम वुमेन्स राइट डे है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। मुस्लिम वुमेन्स राइट डे, इस दिन क्या होता है, फर्स्ट अगस्त को सरकार ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फर्स्ट अगस्त को ट्रिपल तलाक को, ट्रिपल तलाक को क्या है, ठीक है, इसके ऊपर कानून बनाया था कि ट्रिपल तलाक अगर मिसयूज किया जा रहा है तो उसके ऊपर कानून बनाया गया था। किस तारीख को? एक अगस्त 2019 में सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। Social misconduct of triple talaq as a punishable offence, हम सभी जानते हैं ये मुद्दा बहुत बड़ा बना था 2019 में, तो इस पर कानून बनाया गया था। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन का answer Muslim Muslim women right day है। Next very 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 important question, ISRO NASA joint mission जो निसार सैटेलाइट का है वो अब कौन से वर्ष में लॉन्च होगा? तो बीस तेईस में लॉन्च होने वाला है, तो इंपॉर्टेंट है। या हाल फिलहाल में अपडेट किसने दिया है? डॉक्टर जितेंद्र सिंह है, उन्होंने दिया है, ठीक है। मैं आपको ये पूरे डिटेल में ही बता देता हूँ। चलिए इसरो नासा मिशन जो है ना बीस तेईस में होगा। डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने इस चीज़ को प्रपोज लॉन्चिंग का ईयर बताया है। अब ये निसार जो सैटेलाइट है इसका एम क्या है, इसका पर्पस क्या है कि अर्थ के सरफेस पर जो भी बदलाव हो रहे हैं उसको एडवांस रडार इमेजिंग के थ्रू जो है देखा जा सके, ऑब्जर्व किया जा सकते कि अर्थ के अराउंड जो चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है, क्लाइमेट की वजह से और भी चीज़ों की वजह से उसको ऑब्जर्व किया जा सके। अब ये नस, जो निसार है इसमें इसरो और नासा दोनों है, दोनों का क्या क्या रोल रहेगा।
It's a dual band L band and S band radar imaging mission, है ना, जिसमें जो नासा है वो एल बैंड पे काम करेगा और एसोसिएट सिस्टम पे, और इसरो जो है वो एस बैंड पे काम करेगा और स्पेसक्राफ्ट बसेस पे काम करेगा, लॉन्च व्हीकल्स पे, एसोसिएट लॉन्च सर्विसेज पे काम करेगा। Very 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 important question इस पे आने के चांसेस है कि एक है रडार इमेजिंग मिशन है जो एल बैंड और एस बैंड दोनों को मिला के बना, और नासा इसमें एल बैंड है और इसरो जो इसमें एस बैंड पे काम करने वाला है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, करंटली हाल फिलहाल में vice chief of naval staff किसे बनाया गया? ये बहुत बड़ी पोस्ट होती है इंडियन नेवी में, सेकंड नंबर पे यही पोस्ट आती है, vice chief of naval staff. तो ये किसे बनाया गया बेटा, याद रखिए एस एन, ठीक है, आपके सामने एस, एस एन गवर्नमेंट है ये, इनकी इमेज, इनका ट्वीट भी आया है, स्पोक्स पर्सन नेवी के जो इनका ट्वीट भी आया है कि जो एडमिरल है, ठीक है, एस एन गवर्नमेंट, इनको हाल फिलहाल में क्या बना, vice chief of naval staff घोषित किया गया है। अब इस पे क्वेश्चन क्या आ सकता है? पहला तो इस पे क्वेश्चन ये आ सकता है कि ये कहाँ पे इसके हेडक्वार्टर है। पहली बात तो याद रखिएगा वी वी सी एन एस जो है, vice chief of naval staff जो है, इसके हेडक्वार्टर जो है कहाँ पे, न्यू दिल्ली में। पहली इंपॉर्टेंट चीज, ये सेकंड हाईएस्ट रैंक है after the chief of navy. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है, कि ये सेकंड हाईएस्ट रैंक है इंडियन नेवी में after the chief of navy. बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। In the term of biological database what is the rank of India? तो इंडिया के रैंक क्या है? फोर्थ रैंक है इंडिया की। Let me show you the content इसका, ठीक है, इंडिया की फोर्थ रैंक है 20 कंट्रीज में in terms of contributing the biological database. Important question है कि इंडिया की रैंक क्या है, फोर्थ नंबर पे। अब इस, इस रैंकिंग के तहत एक और अपडेट आया है कि यूनियन मिनिस्टर जो है जितेंद्र सिंह, इन्होंने एक बायोटेक प्राइड गाइडलाइन स्टार्ट करी। ये प्राइड का इसमें मतलब क्या है? Promotion for research and innovation through data exchange, कि जो हमारे देश में रिसर्च और इनोवेशन है उसको प्रमोट किया जाए डाटा एक्सचेंज के साथ। It has been developed by department of biotechnology, ministry of science and technology, इसलिए इन्होंने इस चीज को रिलीज किया, ठीक है। बायोटेक प्राइड गाइडलाइंस किसने डेवलप करी है? तो डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने डेवलप करी है। ये क्वेश्चन आपको डायरेक्ट मिल सकता है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है। चलिए देखते हैं एक और question, who is known as miracle mom from Chandigarh? तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, मानकोर, ठीक है, मानकोर इसका आंसर है। आप इधर एक इमेज देख रहे हैं, she is a very, she was very old lady, इनका हाल फिलहाल में निधन हुआ है, तो इस पर क्वेश्चन आ सकता है। शी वाज अ स्प्रिंटर, ठीक है, Maan Kaur dies of the heart attack, ये द हिंदू का आर्टिकल आया। अब इन पे क्वेश्चन क्यों आएगा, किस वजह से फेमस है?
ठीक है, पहली बात तो नारी शक्ति पुरस्कार मिला इनको 103, 103 की एज में इन्हें नारी शक्ति पुरस्कार मिला। ये फेमस कब हुई? जब इन्होंने 100 मीटर स्प्रिंटिंग स्प्रिंट जो थी वर्ल्ड मास्टर गेम ऑकलैंड 2017 में इन्होंने जीता। एज इनकी बहुत ज़्यादा थी तब भी ये जीते, तो इसलिए इनको क्या कहा जाता है, मिरेकल मॉम फ्रॉम चंडीगढ़ कहा जाता। प्रणब मुखर्जी ने, the then president of India, उन्होंने ये कहा था, निकनेम दिया था मिरेकल मॉम ऑफ, ठीक है, चंडीगढ़। क्वेश्चन इसके ऊपर मिल सकता है। चलिए तो आज का ऑर्गेनाइजेशन देखते हैं। आज का ऑर्गेनाइजेशन है international court of justice. Establishment इसके 1945 में हुई, लोकेशन द ह्यूज नीदरलैंड में है, ठीक है। जज टर्म्स मतलब इनका कार्यकाल कितना होता है जजेस का, 9 साल का। नंबर ऑफ जजेस 15 होते हैं टोटल। प्रेसिडेंट इस समय जोन, ठीक है, डोंग है। और इंडिया की तरफ से एक जज हैं, उनका नाम है दलबीर भंडारी जी, जस्टिस दलबीर भंडारी जी। क्वेश्चन उस पर भी आ सकता है, पूरी इंफॉर्मेशन पे क्वेश्चन कहीं ना कहीं आ सकता है। आज का क्विक पॉइंट देखते हैं, कौन सा country smallest country to win the gold medal है? ओलंपिक में सबसे छोटा देश जो गोल्ड मेडल जीता है बरमूडा है। कौन सा टाइगर रिजर्व है जिसको हाल फिलहाल में NatWest Group Earth Heroes award मिला है इन अर्थ गार्डियन कैटेगरी? तो सतपुरा टाइगर रिजर्व को मिला है, ठीक है। Who was recently become the youngest climber to climb Mount K2? तो आंसर है, ठीक है, सैरोज कासिम। ये तीन क्वेश्चन मैं आपको इनको और एक्सप्लेन करने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियोस में, इसलिए मैं हमेशा लास्ट में क्विक पॉइंट डालता हूँ कि उसको मैं बाद में एक्सप्लेन कर सकूँ, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। आप मुझसे मेरी फ्री क्लासेस Unacademy में पढ़ सकते हैं। मैं सुबह 10 बजे Unacademy current affairs पढ़ाता हूँ। या तो आप सीधा अमनदीप शर्मा सर्च करें Unacademy पे और मुझे फॉलो करें, या तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे रखा होगा, follow Aman sir Unacademy, वहाँ से आप फॉलो कर सकते हैं और इस क्लास को नोटिफाई करके 10 बजे करंट अफेयर फुल फ्लेज पढ़ सकते हैं, ठीक है। लास्ट 12 मंथ के सारे करंट अफेयर यहाँ कंपाइलेशन फॉर्म में मिलेंगे, ठीक है। Unacademy में मेरे कोर्सेज के लिए आप जुड़ सकते हैं, मैं आपको कंप्लीट एक्सेस दे रहा हूँ। इस रेफर कोड लाइव अमन पे आपको कंप्लीट एक्सेस मिल रहा है। एसएससी गोल सिलेक्ट करिए या फिर अनदर कोई भी गोल सिलेक्ट करिए, इवन आप यूपीएससी सिलेक्ट कर सकते हैं, डिफेंस का कोई गोल सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको इस रेफर कोड पे पूरा ऑफर्स अवेलेबल होंगे, सारे डिस्काउंट्स अवेलेबल होंगे, सारे टीचर से आप पढ़ सकते हैं, पूरा इंटरेक्शन होगा, सब कुछ Unacademy पे आपको अवेलेबल होने वाला है, ठीक है। रिसेंट में कोर्स अगस्त में स्टार्टिंग के 5 दिन में, ठीक है, अवेलेबल हो जाते हैं। जो रिसेंट कोर्स होते हैं तो आप उसमें 1 से 5 के बीच में जुड़ सकते हैं। Live Aman refer code use करिए, आपको ये कोर्स अवेलेबल होंगे। फ्री टेस्ट सीरीज आपके लिए ऐप पर अवेलेबल है, तो ऐप पे ही जाके आपको फ्री टेस्ट सीरीज का हिस्सा बनना है, बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए, ठीक है। Unacademy कॉम्बैक पे जुड़ना है, ठीक है। Unacademy कॉम्बैक भी संडे को 12 बजे हो रहा है, रेफर कोड यूज करिए live Aman. Live Aman refer code is a one shot solution for everything in Unacademy, ठीक है, चाहे वो प्लस कोर्स हो या फ्री क्लासेस हो, ठीक है। तो धन्यवाद आप सभी का। सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और डेली बेसिस पर सुबह 6 बजे ये वीडियो आ जाती है World Affairs पर। आप इसको हमेशा वीडियो सेक्शन में पूरे दिन में कभी भी जाकर देख सकते हैं, लेकिन इसे कवर करिए सो डैट कि आपकी प्रिपरेशन अच्छी चलती रहे। Thanks a lot.